मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है मंगलवार यानी कि 1 September 2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि। चतुर्दशी तिथि आज सुबह के नौ बजकर चालीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद पूर्णिमा तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहने वाला है घनिष्ठा। घनिष्ठा नक्षत्र आज दिन के चार बजकर अड़तीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद शतभिषा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत और त्योहार में आज है अनंत चतुर्दशी का व्रत। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग और भी विस्तार से जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशा शूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए अशुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है, अर्थात आपके लिए आज का लकी नंबर क्या रहने वाला है। इन सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी एक ही जगह एक ही वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आता है आपको तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में जय माता दी तो जरूर लिखें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले एक नजर डालते चलते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज मंगल मेष राशि में, शुक्र और राहु दोनों एक साथ मिथुन राशि में, सूर्य बुध के साथ सिंह राशि में आज है, गुरु केतु के साथ धनु राशि में, शनि मकर राशि में, चंद्रमा आज कुंभ राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला जुला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपको मान सम्मान मिलेगा, साथ ही आपको यश, कीर्ति और लाभ की प्राप्ति भी होगी। बुजुर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन आनंद में बीतेगा, साथ ही पत्नी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा बीतेगा। किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है। कार्यस्थल पर परिश्रम के अनुरूप लाभ की प्राप्ति भी आपको होगी। कीमती वस्तुओं को संभाल कर रखें, क्योंकि आज उनके खोने का भय आपको बना रह सकता है। आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार और धन की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज रोजगार के लिए किया गया प्रयास आपका सफल रहेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी आज का दिन आपके लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता। बुजुर्ग जातकों को पुरानी बीमारियों से आज कष्ट हो सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज पति पत्नी के बीच प्रेम संबंध अच्छा बना रहेगा, संबंधों में मधुरता भी बनी रहेगी। अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, ये आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा भी रहेगा। आज के दिन अगर अंकुरित अनाज खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा।
आपके लिए आज का शुभ रंग नारंगी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर नौ रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके घर तथा कार्यस्थल में बेहतर वातावरण रहने से आपको काफी प्रसन्नता मिलेगी। मित्रों या परिवार के सदस्यों के साथ मौज मस्ती भरी यात्रा आपको सुकून दे सकती है। आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ आपके कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं। कुछ लोग आपको आज समझ नहीं पाएंगे। अगर आप आज किसी के बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहयोगी भी आपसे नाराज हो सकते हैं। नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। उच्च पदाधिकारियों की सराहना आपको प्राप्त होगी। सरकारी कार्यों से आज आपको सफलता भी मिलेगी। अपनों से मनमुटाव होने की संभावना बन रही है, तो उनसे अच्छे संबंध बना के रखें। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज रोजगार के प्राप्ति के प्रयास सफल रहेंगे। नौकरी करने वालों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। व्यापारी वर्ग आज थोड़े संभल कर रहे हैं। बात करेंगे विद्यार्थी की। चंद्रमा के चौथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक्षाकृत ज्यादा चंचल रह सकता है। पढ़ाई से आपका ध्यान भटकेगा, तो भी अपने पढ़ाई पर ध्यान दें, मेहनत करें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन थोड़ी खटास उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी के साथ मतभेद उभर कर आपके सामने आ सकते हैं, तो मतभेदों से बचें। आपको अपने प्रेम संबंधों के प्रति आज सचेत रहना चाहिए। हो सकता है आपका जीवन साथी आपके लिए आज पर्याप्त समय ना निकाल पाए। आज के दिन अगर जौ या जौ से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पांच रहने वाला है। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके जिम्मेदारियों के समझने की आवश्यकता है। अपने जिम्मेदारी का निर्वाह बात अच्छे ढंग से कर पाएंगे। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन आलस्य की अधिकता से कार्यों में थोड़ा विलंब भी आपके हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी आज का दिन आपके लिए बहुत ही सक्रिय और लोगों से मेलजोल भरा रहेगा। आज आपके उत्साह में कमी आ सकती है, तो उत्साह में कमी बिल्कुल भी ना आने दें, इससे आपके कार्य प्रभावित हो सकते हैं। आपका प्रभाव व्यावसायिक क्षेत्र में भी देखने को आपको मिलेगा। ज्यादा लाभ के लिए आपको अपने कार्य प्रणाली में सुधार करने की आवश्यकता है। कुछ राजकीय सहयोग मिलने की संभावना बन रही है। संतान के साथ मतभेद आपके हो सकते हैं। आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आपको सोच समझ कर ही लेना चाहिए। किसी आध्यात्मिक गुरु या ज्ञानी पुरुष की सलाह लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज अगर कोई व्यापारिक योजना बनाएंगे तो आने वाले समय में उससे आपको लाभ भी मिलेगा। आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आज शांत भी रहेंगे। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन थकान और आलस्य का अनुभव करेंगे।
व्यस्त दिनचर्या के बावजूद स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को गृहस्थ सुख मिलेगा। आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति भी होगी। आज के लिए दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करें कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके उदार स्वभाव का गलत फायदा उठाया जा सकता है, तो सचेत रहें। आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे। आज आपके खर्च भी बढ़ सकते हैं, तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। मीठी वाणी बोलें, वाणी में अपने संयम भी रखें, वरना आज आपके किसी से लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं। अपने सहकर्मी और अधीनस्थ कर्मचारियों की सलाह आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो आज अगर कहीं आप निवेश करते हैं तो पहले उसके बारे में गहराई से जानने की कोशिश करें। कोई भी कदम उठाने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें। जो भी अनुभवी लोग हैं उस क्षेत्र में उनकी सलाह लें, तभी निवेश करें। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहने की जरूरत है। कफ और पेट संबंधी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है। आज प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के दिन अगर साबुत अनाज अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करते हैं आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। आज आपका समय मनोरंजन में बीतेगा। स्वादिष्ट भोजन प्राप्त हो सकता है। दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका आपको मिल सकता है। आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच आप सबके ध्यान का केंद्र बने रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो आज के दिन आपके लिए कारोबार विस्तार के लिए धन संग्रह करने के योग बन रहे हैं। प्रबल धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। आपके व्यापार में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में आपके कामकाज की सराहना भी होगी। जल्दबाजी में फैसले ना करें ताकि जीवन में आपको आगे पछताना ना पड़े। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। फोन और सोशल मीडिया में अपना समय बर्बाद ना करें, मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके प्रेम प्रसंगों के लिए अनुकूल रहेगा। आज आप अपने जीवन साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं। इससे आपके प्रेम संबंध सुदृढ़ होंगे। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गोल्डन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज बेकार के सोच में आपका समय और ऊर्जा दोनों बर्बाद हो सकता है, तो उसका ध्यान रखें। बल्कि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो उसका फायदा भी आपको मिलेगा।
भागीदारी वाले व्यवसायों में निवेश करने से आज बचें। आज किसी प्रकार का जोखिम ना लें, जोखिम लेने से भी आपको बचना चाहिए। आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने का दिन है। कुछ जातकों के लिए आज की गई यात्रा और निवेश सफल रहेगा। आपके द्वारा किए गए कार्य से आपको यश और कीर्ति की प्राप्ति भी होगी। परिवार में सौहार्दपूर्ण वातावरण भी बना रहेगा। नौकरी और काम धंधे की जगह सहयोगियों का सहयोग भी प्राप्त होगा। खर्च आपका बढ़ेगा। आज लोग आपकी वह प्रशंसा करेंगे जिससे आप हमेशा सुनना चाहते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपका ना चाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा, तो अपने बढ़ते हुए खर्च पर नियंत्रण जरूर रखें। ये आपके व्यापार को प्रभावित भी कर सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन चंचल रह सकता है। आज आपका मन पढ़ाई में कम लगेगा, फिर भी आपको पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो मामूली चोट और वाद विवाद से आपको हानि हो सकती है। आज आपके स्वास्थ्य में थोड़े उतार चढ़ाव भी आ सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम संबंधों में आज थोड़े उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक की संभावना बन रही है। आज के अगर दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पांच रहने वाला है। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी काम की अधिकता रहेगी। आज ज्यादा झूठ बोलने से आप बचें, इससे आज आपको नुकसान हो सकता है। आज के दिन किए गए निवेश आपके लिए शुभ रहेगा, फिर भी निवेश सोच समझ कर ही करें। आज आपके स्वभाव में भावुकता और कामुकता की अधिकता रहेगी। आज अपने मन में किसी प्रकार का भय बना रहेगा आपका। मानसिक संतुलन बना के रखने का प्रयास करें। काम और घर वालों का दबाव आज आपको थोड़ा गुस्सैल बना सकता है। आज के दिन यात्रा, मनोरंजन और लोगों से मिलना जुलना भी बना रहेगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में निवेश करने के योग बन रहे हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे तो आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपके सामने निर्बल भी साबित हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। विद्यार्थी अध्ययन में अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। बात करें स्वास्थ्य की तो आज आपको पेट संबंधी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। आज आपके माता का स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है, तो अपने माता के स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आपको जरूरत है। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से आज अच्छे संबंध बनाने की कोशिश करें, उनके साथ आने वाले दिनों की योजनाएं शेयर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन अगर अदरक अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा, लेकिन आज आप थोड़े भावुक भी हो सकते हैं। किसी की बातें आपको ठेस पहुंचा सकती है, तो ज्यादा भावनाओं में ना बहें, वरना आपके स्वाभिमान को भी ठेस पहुंच सकता है। कुछ जातकों के पैसे ज्यादा दूसरों पे खर्च हो सकते हैं, जिससे घरेलू जीवन में कुछ तनाव का सामना भी करना पड़ सकता है आपको। आपके जो भी प्रियजन हैं वे आपके वादे और भरोसे की जरूरत को आज महसूस करेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और धन की दृष्टि से जो जातक नौकरी करते हैं उन्हें आज ऑफिस में अच्छा माहौल मिलेगा। कामकाज के स्तर में भी सुधार होगा। व्यापार से संबंधित आपको कहीं यात्रा पे जाना पड़ सकता है और यह आपके लिए लाभदायक भी रहेगा, तो यात्रा के मौके को हाथ से न जाने दें। इस मौके का फायदा जरूर उठावें, आपके व्यापार के लिए अच्छा सहयोग भी बनेगा। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहेगा। मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो भोजन और नींद में अनियमितता रहेगी, जिससे आपका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है। अगर इससे बचकर रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंध की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आपका प्यार, आपका जीवन साथी आपको कोई खूबसूरत सा उपहार दे सकता है। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नारंगी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपकी चिंताएं कुछ कम होंगी। आपकी कल्पना शक्ति और सृजन शक्ति आज उभर कर सामने आएंगी। ऐसे में जो जातक साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनको आज सफलता की प्राप्ति भी हो सकती है। आज कहीं यात्रा पे आप जा सकते हैं। अगर कोई पारिवारिक उलझन है तो उसे सुलझाने का यह एक अच्छा समय भी है। आज के दिन आप अपने पारिवारिक रिश्ते नाते को सुलझाने में कामयाब रहेंगे, लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझ कर ही बोलें। किसी प्रेमी जनों को मिलवाने में भी आप मदद आज कर सकते हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो वित्तीय मामलों पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। आज के दिन किए गए निवेश आपके लिए काफ़ी फायदेमंद भी साबित हो सकते हैं, लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें। आपको अपने भागीदारों यानी कि पार्टनर के विरोध का सामना भी करना पड़ सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की, तो साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज का दिन ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आज आपको संतान की तरफ से थोड़ी चिंता रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपकी कितनी जरूरत है। आज के दिन नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल कर सकते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फालसाई रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर नौ रहने वाला है। बात करें मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप अगर आज के दिन आप अपना दिन खुशनुमा बनाना चाहते हैं तो मानसिक तनाव और झंझटों से बचें। कुछ दिनों से आपका व्यक्तिगत जीवन ही आपके ध्यान का केंद्र रहा है, लेकिन आज आप सामाजिक कार्यों पर ज़्यादा ध्यान भी दे सकते हैं। जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करने की कोशिश भी कर सकते हैं। जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके सारे बिगड़े काम भी बनेंगे। आर्थिक योजनाओं के कारण आपकी कई परेशानियां भी कम होंगी। परिवार में शांति और आनंद का माहौल भी बना रहेगा। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी और व्यवसाय जो भी काम आप करते हैं उसमें आपके सहयोगियों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे कार्यस्थल पर माहौल भी अच्छा बना रहेगा। आज कई स्रोतों से धन लाभ आपको हो सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों को आज कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है। जो तक मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना भी करना पड़ सकता है। विवाह योग्य जातकों के लिए आज का दिन उपयुक्त रहने वाला है। आज के दिन अगर दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपको कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों और प्रियजनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति भी आपको हो सकती है, लेकिन सचेत रहें, यह न सिर्फ अजनबियों से बल्कि दोस्तों से भी सावधान रहने वाला दिन है। बाहर घूमने की योजना बन सकती है तथा स्वादिष्ट भोजन करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। आज के दिन आपके लिए कई तरह से फायदेमंद साबित हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि कई चीजें आपके पक्ष में भी जाएंगी। आपको हर काम में सफलता मिलेगी। बात करेंगे व्यापार और धन की। जो तक नौकरी करते हैं वे अपना कार्य अच्छे तरीके से करें, क्योंकि आज आपके बॉस की नजर आप पर ही है, इसीलिए उनके निगाहों में अच्छे बने रहने का प्रयास जरूर करें। वैसे भी अपना काम ईमानदारी पूर्वक करना चाहिए। जो जातक व्यापार करते हैं, जिन्हें निवेश करना है, वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेश करें, तभी आपको आर्थिक लाभ हो सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहेगा। आज विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं, फिर भी मेहनत में आपको किसी प्रकार का कोई कमी नहीं रखना चाहिए। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके जीवन साथी को भावनात्मक तौर पर आपको ब्लैकमेल करना से बचना चाहिए, इससे आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजनबी आज नोकझोंक का कारण भी बन सकता है। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग आसमानी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पांच रहने वाला है। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप कोर्ट कचहरी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है। वाणी और व्यवहार में संयम रखना आवश्यक है। आज आप किसी बात को लेकर थोड़े भावुक हो सकते हैं। आज के इन खर्चों पर अपने नियंत्रण रखें। आज खर्च आपके बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को आज लंबा सफर तय करना भी पड़ सकता है, जो काफी भागदौड़ भरा भी रहेगा, लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फायदेमंद भी रह सकता है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार और नौकरी से जुड़े जातक अपने ऑफिस या व्यापार से संबंधित लोगों से मिलजुल कर रहे हैं। समझ और धैर्य से काम लें, साथ ही कार्यस्थल पर सावधानी बरतें। आज के दिन जल्दबाजी में निवेश तो बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको कहीं निवेश करना है तो सोच समझ कर करें, अनुभवी लोगों से सलाह सही करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है, स्वास्थ्य थोड़ा खराब भी रह सकता है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के दिन अगर बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के बारह बजकर बीस मिनट से लेकर एक बजकर छप्पन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आप आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के तीन बजकर इकतीस मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर छः मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें और सफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहने वाला है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा बिल्कुल भी ना करें। शुभ खाद्य आज का गुड़ रहने वाला है। गुड़ खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, आपके कार्य आज बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहें Dharma Shiksha. जय माता दी।